तो गांव दिख रहा है वह ग्रीन ग्रीन उससे भी थोड़ा सा आगे जाके लगबग यहां से तीन किलोमेटर पूर्णे गांव आता है वहां से ओफ रोड है और यहां पर एक पॉइंट है और यहां से पूर रहे हैं गांवाले के गंटे का रस्ता है बाकी देखते हैं अभी बाइक यहां घड़ी कर दी है हमें आप चेक के जाएंगे एक गंटे का असपास जो भी है बटसी मजा यही है कि हो मनेस्ट्री ओन होल अत्री करें तो बस्ता है कर दो कर दो कर दो कर दो, फूकतार मोनेस्ट्री वन दे वन्टर दूज विन्टोफ इंडिया प्यूर हमालेयन जैन Situated in Lugnak Valley of Zanskar in Ladakh region यह monastery यह cave में बनाए गई है और वो cave भी ground पे नहीं है Ground से काफी उपर एकदम खड़ी चट्टान के बीच में cave है जहाँ पे यह monastery बनाए गई है और यह पहाड भी मिट्टी का है यही इस monastery की खासियत है कि यह आज भी अपने उसी रूप में ही है इतने सालों से चलिए अब इस monastery की थोड़ी history जानते है According to history 25 साल पहले मादमोजी के जो 16 अरहत्स थे direct disciple उनमें से एक यहाँ आये थे और उन्होंने 3000 students को यहाँ पे शिक्षा दी थी उसके बाद से यह जगह यहाँ के लोगों के लिए काफी secret है और 700 साल पहले यहाँ पे यह गोंपा बनाया गया इस गोंपा में काफी सारे कमरे हैं monks के लिए और भुलबले यह जैसे रस्ते भी हैं जो काफी मज़दार है ऐसा कहा जाता है कि यहाँ पे काफी बड़े बड़े लामास भी आए हैं teaching के लिए, practice के लिए, meditation के लिए and this is the only monastery जहाँ पे अभी भी चल के जाना पड़ता है road अभी तक पूरी तरह से connected नहीं है यहाँ पे आने के लिए एक घंटे का hike करना पड़ता है जो नदी के साथ साथ है, सरब चुरीवर के साथ और सामान पहुचाने के लिए यहाँ पे भी गोड़े या गधे पे लादके इनको लाना पड़ता है winter यहाँ पे काफी harsh होती है क्योंकि उस समय जो भी hike करसता है, वो सब unreachable हो जाते है क्योंकि यहाँ पे snow होती है, तो slippery होने का बहुत ज़दा डर होता है तब यह इस नदी पे यह frozen होती है winter में, इस पे चलके ही सारा समान लाते है, और फिर यहाँ पे आके दन यहाँ से उपर monastery के लिए climb करते है, यह monastery का top area है, जहांसे यह नीचे का पूरा view अभी हम देख रहे है यह monastery का kitchen है, इस gompa का kitchen, जहांपे सभी लामाज के लिए यह visitors के लिए खाना बनता है और यह actual cave है, जिसके surrounding यह सारी monastery बिल्ट करी गई है तो यह cave है, जो पच्चिस साल पुरानी है, मेंस की पच्चिस साल पहले, जब सोला हरत्स में से एक आये थे, वो यहां रहे थे तो अभी इसके ऊपर हम जाएंगे, वहाँ पे कुछ rooms दिखेंगे, यहां सीडियो से होते हुए यह वो छोट-छोटे कमरे हैं, जहांपे वो meditation करते थे और अपने teaching देते थे इस वीडियो में इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में आपके लिए एक और वंडर लेके आते हैं, तब तक के लिए जुले करते हैं, जहांगे, यहांगे, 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